भगवान Parashuram ने अपनी माता का वध किया था, आपने इसका जिक्र अपनी पुस्तक में किया है और इसके आगे भी, क्योंकि ये फैला हुआ है भ्रांति समाज में कि Parashuram जी ने, Parashuram भगवान ने अपनी माता का वध किया था, इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए आप।
देखिए, ये मेरे एक वैचारिक भगवान Parashuram के व्यक्तित्व को प्रस्तुतिकरण करते समय में यह मेरा एक प्रस्तुतिकरण है कि मैं इस इस शब्दार्थ को स्वीकार नहीं कर पाया। और कई बार क्या होता है, अलंकार की भाषाओं के कारण कई हम प्रस्तुतिकरण में चूक जाते हैं। श्रृंगार रस हो या वीभत्स, हमारे तो रस भी है ना, उस रस से संबंधित शब्द हैं, अलंकारिक शब्द हैं, और कई बार वो शब्द के लेखन के समय में लेखक जो है उसको एक उसको एक वैचारिक समृद्धि देने के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करता है कि इस तरीके से हुआ, तो वो मुझे लगता है वो उचित नहीं है। वो कुछ और पक्ष है मेरे हिसाब से कि जो मैं समझ पाया हूँ, क्योंकि Parashuram भी एक महान व्यक्तित्व, भगवान, उनका अपना एक व्यक्तित्व है, विराट व्यक्तित्व है, वो ऐसा कार्य नहीं कर सकते। वो मैंने जो उसके अंदर दिया है कि एक पूरा क्षेत्र भूमि क्षेत्र था, और उस भूमि क्षेत्र में जो एक एक पर्वत की जो चोटी थी, उस पर्वत की चोटी को उन्होंने उसको समतल करके एक नदी का रुख चेंज किया, जिससे कि उस पूरे क्षेत्र में जीवन आया, कृषि आई, पानी की व्यवस्था आई। तो वो कथात्मक रूप में वो ऐसा प्रयोजन बना, ऐसे शब्द का अर्थ बना कि इस तरीके के भाव उत्पन्न हो गए कि उन्होंने, जिसको हमारे यहाँ हर चीज़ को माता के रूप में लिया जाता है, नदी हो, पर्वत हो, पेड़ हो, पूज्य है हमारे यहाँ सब। आज भी आप देखिए, हम पहाड़ को या पेड़ को काटते हैं, इससे पहले किस तरह के भाव आते हैं। तो जब उन्होंने पर्वत को, सिराओं को काटा, उसको समतल किया, तो ये भाव उस जब उस युग के, क्योंकि आप अगर ऋग्वेद में जाएंगे तो वो जहाँ भी पृथ्वी के साथ छेड़छाड़ होती है, वो पृथ्वी कृषि का कार्य करने से पहले भी क्षमा याचना करते हैं, प्रभु ईश्वर मतलब पृथ्वी से क्षमा मांगते हैं कि हम आपका जो है दोहन कर रहे हैं। ऐसे भाव है सनातन में। आप सोचिए, हम हर कण की पूजा करते हैं। तो जब भगवान Parashuram के द्वारा उस समतल किया गया, तो उस युग के चिंतन में कि देखिए ये तो का सर हटा दिया, मतलब उसका जो शीर्ष था पर्वत का, जिसके कारण नदी का रुख चेंज करना था। ऐसा मेरे मन में एक विचार आया कि ये एक रानन हो सकता है ऐतिहासिक रूप से, व्यवहारिक रूप से, उस युग की उस कालखंड में, जैसे कि Parashuram जी के साथ, प्रभु के साथ पश्चिम के क्षेत्र से बहुत सारी कथाएं जुड़ी हुई हैं। केरल से लेके पूरे बॉम्बे के जो वेस्टर्न घाट है, जो गोवा के से लेकर केरल का जो पूरा वेस्टर्न घाट है, उस भूखंड से Parashuram, भगवान Parashuram की बहुत सारी कथाएं जुड़ी हुई है। अब मैं थोड़ा सा कथांतर हो जाएगा, लेकिन जब आपने बात छेड़ी है तो थोड़ा सा उसको एक हल्का सा विस्तार दे रहा हूं। तो प्रभु Parashuram के नाम के साथ, उनकी जीवन के साथ, उनकी विशेष जो भूमिका उन्होंने की है, केरल की कई केरल की जो कई त्योहार हैं, कई उत्सव हैं, केरल की कई जो प्रचलित मान्यता है, उसमें Parashuram जी का एक बहुत प्रमुख भूमिका है। वैसा ही वेस्टर्न घाट में भी है। तो ये सारी जो भूखंड है, इस भूखंड को मनुष्य उपयोगी बनाने में Parashuram जी का बहुत बड़ा योगदान है। ये सब पर्वत श्रृंखलाएं हैं, ध्यान से आप देखिए, उस पर्वत श्रृंखला में मनुष्य उपयोगी उस भूखंड को बनाने में उन्होंने किस तरह से उसको उपयोगी बनाया, उसकी कथाएं अनेक डिफरेंट रूप में आई हुई हैं। हमारे यहाँ कथात्मक शैली का एक प्रचलन है, तो कथात्मक शैली को रोचक बनाने में कई तरह की कथा में अलंकार उपयोग होता है। तो यह भी किसी भूखंड में उस भूखंड को उपयोगी बनाते समय कथा प्रचलित होते हुए ऐसे ऐसे गई, ऐसा मेरा मत बना। क्योंकि जिस क्षेत्र में हैहय वंश का जो बहुत सारी पीड़ाएं थी, क्षत्रिय बहुत दुष्ट क्षत्रिय था उस समय एक राजा, उसका भी वर्णन है जिसका थोड़ा सा कथा पुस्तक में है। तो वो वो उसका संबंध उससे है कि वो दुष्ट क्षत्रिय था, तो इसलिए क्षत्रिय संहार की बात आती है कि इन्होंने सारे क्षत्रियों का संहार कर दिया। वो है ही वंश की संहार की बात। कार्तवीर्य वो नाम है उसका, अर्जुन का तो राजा है, वो बहुत दुष्ट राजा, उसका संहार, उसके परिवार का संहार। तो ये भृगुवंश और ये हैहय वंश का बहुत दिनों तक कंफ्लिक्ट चला है। तो ये उस वंश की क्षत्रियों का नाश कर दिया। अब वो वो बन के क्या बन गया कि सारे क्षत्रियों का नाश कर दिया। अब सारे क्षत्रियों का नाश कर दोगे तो फिर दूसरा क्षत्रिय कहाँ से आएगा, दूसरी बार कहाँ से क्षत्रिय आएंगे? तो कहते तीन बार क्षत्रियों का नाश कर दिया। तो यह एक कथा के रूप में, जबकि वो एक वंश की जो क्षत्रिय थे वो बहुत दुष्ट हो गए थे, तो Parashuram जी ने युद्ध में एक कथा है बाकायदा उस वंश के सारे राजाओं को उन्होंने पराजित किया, नाश किया। दुष्ट थे वो क्षत्रिय, पापी थे, उस युग के लोगों को, आमजन को तंग करते थे, तो ये उन्होंने कार्य किया। तो अब उस कथा को वो बनते बनते, मान्यताएं बनते बनते, हमारे यहाँ परंपराएं, मान्यताएं, श्रद्धा, कई भाव जुड़ते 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 वो एक विराट रूप ले लेती है। तो उसको उसको अब और हम थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे तो क्या होगा कि फिर वो हमारे यहाँ एक इसी का नैरेटिव वार्स में फिर आज के युग में कुछ अति बुद्धिमान लोग उसका अनुपयोग करते हैं, दुरुपयोग करते हैं।
आप समझ रहे हैं मेरी बात? इस इस नैरेटिव वार्स में ही अगर इसको हम संतुलित रूप से प्रस्तुत नहीं करेंगे, यथार्थ रूप में प्रस्तुत नहीं करेंगे, व्यवहारिक रूप से प्रस्तुत नहीं करेंगे, तो क्या होगा, Parashuram जी क्षत्रियों के वो माने जाएंगे। ऐसा नहीं है, वो तो एक धर्मनिष्ठ व्यक्ति हैं, सत्यनिष्ठ हैं, ज्ञानी हैं। तो वो उनकी उनका वर्णन यहाँ पर सिर्फ इस संदर्भ में आया है कि एक तो त्रेतायुग का प्रारंभ Parashuram जी से है, संबंधित है। कई युग कई कई कथाओं में उनका Parashuram जी के से संबंधित त्रेतायुग का प्रारंभ बताया गया। और चूंकि Parashuram जी का नाम राम से राम के संदर्भ में भी आ रहा है, तो उसके कारण भी उसकी वस्तुति। बट मेरा ऐसा ख्याल है दोनों ही Parashuram जी के साथ जुड़ी हुई बात, माता का और पूरे क्षत्रिय समाज का, ये दोनों ही एक एक छोटी सी बात को, बहुत छोटी सी बात नहीं कहना चाहिए, एक बहुत महत्वपूर्ण बात को बहुत स्ट्रेच कर दिया गया, तो जो व्यवहारिक रूप से सत्य नहीं। अगर सारे क्षत्रियों का संहार एक बार हो गया तो दूसरी बार की क्षत्रिय कहां से आ गए, प्रश्न तो ये उठेगा। यही हम यथार्थ रूप में हमें समझना पड़ेगा कि जो भी दुष्ट राजा था, जो भी दुष्ट राजा, राजा भी क्षत्रिय, जो भी अधर्मी राजा था, उसको प्रभु Parashuram जी ने शिक्षा दी। एक तरह से आप उसे संतुलित भाषा में ही कहेंगे, युद्ध में पराजित किया।